ड्रेगन प्रींस यॉवान के इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि यह जब तक यहाँ पे तीनों प्राइम सौर्जिन्स यहाँ पे आते हैं तब तक के यह दिन बीच चुके थे और यह प्राइम सौर्जिन्स ग्रीड करते हूँ तो यायो जोती यह कहती है कि त विल्ड से जनम हुआ था लेकिन एंसिस्ट्रल ड्रेगन का जो प्रोटेक्ट करने का इरादा है उसका मेरे साथ कोई भी लेना देना नहीं है लेकिन मेरे पास सिर्फ एक ही कारण है जिससे मैं सेक्रेट गौड से लडूंगी और वो यह है कि हम एड़वांस हो के फर्स्ट सीक्वेंस का गौड बनना है तो इसको अपने अपोनेट को हराकियों से कंस्यूम करना होगा जिससे की जीतने वाला फर्स्ट सीक्वेंस का गौड बन सके और तबी प्राइम सॉर्जिन जिन लोग कहते हैं कि हम जो ऑल हैवनस के सिटीजन्स हैं हम डेफिनेटली हमारा फु के रेज के हैवनस के उपर अटैक कर दें तो इस पर याया जोती अपने कर्च पॉईजन्स को बाहर निकालते हुए कहती है कि मैं तुमारे ओपिनियन्स हैगरी करती हूँ लेकिन उससे पहले मुझे एक सुटेबल जगी की जरुत होगी जिससे कि मैं इस पॉईजन्स को व जिससो मुझे छोड़ दीजे मेरा प्लान ये है कि मैं इस अल्टिमेट कर्च पॉईजन्स को कांजवान हैवन के सबसे डीपेस्ट पार्ट में रख दूँ और जिससाब की गौड एनिलेशन कर्च पॉईजन्स की पावर है उससे हम सेक्रेट गौड की जो विल की विस्प है उसको खतम कर सकते हैं और जायवन की इस बात को सुनके कांग यवन के भी होशूर जाते हैं और ये कहते हैं कि जायवन आगर तुम ये क्या सोच रहे हो क्योंकि अगर किसी भी तरीके से ये मसला हाथों से बाहर गया मतला कि कंट्रोल से बाहर गया तो तुम डेफिनेटल कर्षड बोईजन को resolve करने का और जाइयान की इन सारी बातों को याया भी ध्यान से सुन रही होती है जिसके बाद ये इस कर्षड बोईजन को अपनी पावर से wrap करके जाइयान को दे देती है और क्योंकि याया जो कि थर्ड सीक्वेंस की गोडे से वो अवेक हो गई है तो ये जो खबर होती है ये किसी आग की तरह All Heaven के एक एक कॉर्णर में फैल चुकी होती है जिसकी वज़े से All Heavens में चार होताव सबी लोग के दिलों में एक उमीड की किरन जाकती है जिसकी वज़े से Counter Attack करने की जो Armies होती है All Heaven की वो काफी जहां पे सुई वई जो ती ये कहती है कि Your Highness क्या मैं आपसे एक कोशन पूछ सकती हूँ क्या कि आखिर आप नहीं क्यूं गौड एनिलेशन कर्च पॉईजन से निपडने वाले सबसे खतरनाक काम को आखिर आप नहीं क्यूं सिकार किया तो जायन कहता है कि ये जो पॉईज बन सकती है तो इस पर सुई वई कहते है कि Your Highness क्या आप इससे उस रियलम तक पहुंचने की कोशिश कर रही हैं तो जायन कहता है कि मैं इस अपॉर्चिनिटी का फाइदा उठाना चाहता हूं और देखना चाहता हूं कि क्या मैं सच में उस सो कॉल्ड गॉड्स के डॉमेंड को टच कर सकता हूं या नहीं और तबी जायन के आगे एक काफी खतरना सपोर्टल सापियर हो गया होता है और इसमें जाते वे जायन कहता है कि मैंने यायाँ से वदा किया है कि अगर वो अपनी डिवाइनिटी से नहीं निपच सकी तो मैं अपना बेश्ट देने की पूरी क करती रहूंगी और जायन जो होता है बिना कुछ कहें बाइबाइ करते वे अंदर जाने लगता है तो सुई वए पीचे से चलाते वे कहती है कि यॉर हाइनस मेरी और कोई चाह नहीं है मैं सिर्फ यहीं चाहती हूं कि आप जो हैं वो सेफली लोट आएं जिसके बाद हम दे जहां पर जायन आ गया होता है और यहां पर आने के बाद जायन जो था सोच सा है कि ये स्करेट गॉड की विल है और ये सिर्फ एक लोटी चीज जो कि तुमारी मेन बोडी से बनी है तो मैं उमीद करता हूं कि तुमारी ये जो विल है वो इस गॉड एनिलेशन कर्स जनको अपनी तरफ आता देख के ये जो सेक्रेट गॉर्ड की विल होती ये कहती है कि कीड़े कहीं के आकर तेरी इतनी हिम्मत कैसे हुई जब कि सब जायान जोता है शांती से साइड में बैठ गया था और सोसा है कि आकर ये क्या था और आकर ये इतनी जदा फैमिलियर सी फोर सकता है और वो ये है कि इंतिजार करूँ तब तक जब तक ये दोनों ही फोर्स एक दूसर से टकरा के कमजोर ना हो जाएं जिसके बाद में फोर्स सेक्रेट रेस हैवन की जो बांडरी वोल होती है उसके बाहर का सीन दिखाया जादा है जहां पे इन फोर हैवन के ओपर चा काफी लंबे समय से तैयारी कर रखी है तो याया जो होती है ये फोर कलर की क्रिश्टल बॉल्स को बाहर निकालती है और खहती है कि वो जो चारो तरह फोर डिवाइन फ्लेक्स लग रखे हैं वो सिर्फ सेक्रेट गौड के बलड़ से ही लग रखे हैं और ये पका एक दिख फ्लेक्स के उपर कौफी खतरना तरीकिस अटैक कर देते हैं और जब इन दोनों ही पावर सा क्लेश हो रहा होता है तब हमें सेंग्जू हैवन में सेक्रेट माउंटेन के पीका सीन दिखाया जाता है जहां पर कोई कहता है कि क्या तुम सभी ही तैयार हो अगर हो तो फिर च चलो शुरू करते हैं और इसके इतना कहती है आसमार में बिचलियां कड़कने लगती है और चार में से दो हैवन से होते हैं उनके अंदर से काफी जदा अचीब सी पावर रिलीज होने लगी ती और यह लोग कहते हैं कि शैंग मिंग हैवन और शैंगलीन हैवन के अंदर ज जबकि सब जिन लोगों को भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखर ये क्या चल रहा है और याया बताती है कि उन दो हेवन्स के अंदर जितने भी लोगते हैं उन सबी के सबी को ही सेक्रिफाइस कर दिया जा चुका है और अब उन सबी का जो बलड और एजन्स क्यू है वो सबी एक साथ ही सेक्रिफ पेलिस के अंदर एंटर कर रहा है जो कि सेक्रिफ गॉड की अवेकनिंग की रफ़तार को काफी देज कर दी है और तब हम आसमान में देखते हैं कि दो जो जाइंट हैंड्स होते हैं वो सबीस को तोडने लगते हैं और सबीस को इस सरीकी से तूटता देखके सेक्रिफ रेस के जो लोग होते हैं वो हैरान होने के साथ साथ काफी खुश होते हैं और जैसे ये उस विगर को देखते हैं तो काफी खुश होते हैं अपने गौड को ग्रीट करने लगते हैं मतलब कि सेकरेट गौड जो है वावेक हो चुका है और तब इसी दोरान हमें कांसान हैवन के डीपेस्ट पार्ट का सीन दिखाया जाता है जहांपे हम इस काइश पॉईजन और सेकरेट विल को एक दूसरे से टकराते हुए देखते हैं जबकि जायान की भी नजर इन पे बनीवी होती है और कुछ समय के बाद जायान को अपना फाइनल ही मौका मिलता है और ये कहता है कि आखिर का जिसका इंतिजार था वो अपरचिनिटी आही गई और हम जायान की आँखों में एक अलग सा जोश अलग सी चमक देखते हैं जैसे कि अब ये काफी कुछ बड़ा करने वाला है और इसी के साथ फ्रेंड्स हमारे एपिसोड जो है यह यहीं पर खदम होता है अगर आप लोगो वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज सब्सक्राइब और वीडियो लाइक करना मिल्कुल भी ना पूलें थैंक यू